Hello everyone, welcome back to our channel Treasure of Knowledge. Students, आप लोग की बहुत ज़्यादा डिमांड पर एक बार फिर से मैं आपके लिए हमारी क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश के प्री बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चन पेपर की सॉल्यूशन वीडियो लेकर आ गया हूँ। जी स्टूडेंट्स, आज मैं आपको उन क्वेश्चंस के आंसर्स प्रोवाइड कराने वाला हूँ जो क्वेश्चंस रह गए थे, क्योंकि आप लोग की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी स्पेशली सेक्शन डी के बारे में कि क्वेश्चन आंसर प्रोवाइड करा दीजिए, तो बिल्कुल आपकी डिमांड पूरी कर दी गई है और आज मैं वीडियो लेकर आ गया हूँ क्वेश्चन आंसर की। साथ में सबसे पहले मैं आपको प्रोवाइड कराने वाला हूँ सेकंड नंबर क्वेश्चन का आंसर, मतलब कि आपके नोट्स के। जी हाँ, जो आपका सेकंड नंबर का क्वेश्चन रह गया था इसके नोट्स का आंसर मैं प्रोवाइड कराने वाला हूँ। साथ में आपको बताने वाला हूँ सेक्शन बी, सेक्शन बी के सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको इसी वीडियो में देखने को मिलेंगे। साथ में हम सॉल्व करने वाले हैं सेक्शन डी के क्वेश्चंस आंसर। जी हाँ, इससे पहले मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाकर आपको ये जो अनसीन पैसेज है इसके आंसर प्रोवाइड करा दिए थे, तो हम अनसीन पैसेज के आंसर्स को देख चुके हैं। साथ में मैंने आपको ग्रामर भी सॉल्व करा दी थी, ग्रामर के सारे क्वेश्चंस के आंसर मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन करा दिए थे। तो ये जो ग्रामर है इसके आंसर हमने पहले देख लिए थे, इसके बाद मैंने आपको एक्सट्रैक्ट भी एक्सप्लेन करा दिए थे। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां जाकर आप उन वीडियोस को देख लीजिए, या फिर एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दी गई है तो प्रीबोर्ड के नाम से आप प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा, वहां पर आपको सारे ही क्वेश्चंस के आंसर देखने को मिल जाएंगे जो क्वेश्चंस के आंसर मैंने आपको पहले प्रोवाइड कराए थे। ठीक है, तो आज हम सोल्व करने वाले हैं हमारा सेकंड नंबर के क्वेश्चन और बाकी के क्वेश्चन। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख लीजिए, ये हमारी class twelfth English pre board exam का क्वेश्चन पेपर है दो हज़ार इक्कीस और बाईस का। ठीक है, तो डायरेक्टली हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। तो देखिए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर नंबर सेकंड। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। देखिए इसमें करना क्या है आपको, read the following passage carefully and make notes on it and also given a suitable title. तो आपको करना क्या है, यहाँ पर नोट्स बनाना है और इसका टाइटल प्रोवाइड कराना है। ठीक है, तो हमें नोट्स बनाना है और टाइटल प्रोवाइड कराना है। तो देखिए यहाँ पर ये जो आपका पैसेज है, dolphins are regarded as a friendliest creature in the sea, तो इसको आप पहले तो अच्छे तरीके से रीड कर लीजिएगा। ठीक है, कि नोट्स किस तरीके से बनाए जाते हैं, इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना दी जाएगी। फिलहाल मैं आपको इसका डायरेक्टली आंसर बता देता हूँ। तो पहले आप इस क्वेश्चन को देख लीजिए, ये हमारा नोट्स वाला है। ठीक है, इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन सेक्शन बी के आंसर भी प्रोवाइड कराऊंगा। पहले आप इसकी क्वेश्चन के आंसर को देख लीजिए। सो स्टूडेंट, ये रहा हमारा आंसर। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर ये है। तो हमने टाइटल जो निकाला हुआ है, तो टाइटल देखिए जो सुटेबल टाइटल था वो था interesting facts about dolphins. Dolphins के बारे में जो इंटरेस्टिंग फैक्ट बताए गए हैं, तो यहाँ पर हमने इसको टाइटल ले लिया है, तो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट डॉल्फिन्स, तो इस टाइप से आपको इसका टाइटल लिख देना है। इसके बाद हमसे नोट्स पूछे गए थे तो हमने नोट्स बना दिए। तो देखिए हमने यहाँ पर नोट्स किस तरीके से बनाए, यही तरीका आपको यूज़ करना है अपने आंसर शीट में, आपको इस टाइप से ही आंसर को लिख। दोस्तों मुझे पता है आप सब परेशान हो, सीबीएसई ने पैटर्न बदल दिया है हमारा, बट टेंशन मत लीजिए। मजे की बात यह है कि पूरा पैटर्न ऑब्जेक्टिव हो गया, इसलिए हमें करनी है सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस। तो ये एक ऐप है फिलो, चलो पहले डाउनलोड करो।
अब आपको इस प्रैक्टिस सेक्शन में जाना है और सारे सब्जेक्ट्स के क्लास ट्वेल्थ और क्लास टेंथ दोनों ही के स्टूडेंट्स के लिए ये एक बनी हुई है पूरे एग्जाम एनवायरनमेंट की फीलिंग के साथ। इस मॉक पेपर में टाइमर भी लगा हुआ है, तो आपको टेस्ट के एंड पर पता चल जाएगा कि कौन सा सवाल आपने सही किया और कौन सा गलत। हर टेस्ट की अपनी रिपोर्ट जनरेट होती है। दूसरी और ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, जिस भी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम हुई उसे इमीडिएटली आप इस ऐप पर एक्सपर्ट ट्यूटर से पूछ सकते हो और 60 सेकंड्स के अंदर एक ट्यूटर आपके साथ लाइव कनेक्ट हो जाएगा और आप अपना कंसेप्ट क्लियर कर लो। अभी इंस्टॉल करो और इस बार बोर्ड में आप 100% स्कोर टारगेट करोगे। लिखना है तो फर्स्ट में हमने लिख दिया है फ्रेंडलिस्ट क्रिएचर, क्योंकि डॉल्फिन जो है फ्रेंडलिस्ट क्रिएचर होती है। इसमें हमने <coughs> हेडिंग और सब हेडिंग का यूज़ किया है। ए में हमने लिखा friendliest creature in sea, B में लिखा हेल्पिंग ड्रॉनिंग सेलर्स, और यहाँ पे ये जो है एब्रीविएशन का यूज़ किया है, मतलब ये होता है इंटेलिजेंट क्रिएचर। इसके बारे में आपको लास्ट में बताऊंगा। तो एब्रीविएशन का यूज़ भी हमें करना होता है नोट्स बनाने के लिए। तो ये कि हमारा ये फर्स्ट था पॉइंट और इसकी हमने हेडिंग की सब हेडिंग ली। तो ये हमारी फ्रेंडलिस्ट क्रिएचर ये हेडिंग थी और ये हमने सब हेडिंग, ठीक है। इसके बाद सेकंड है फैक्ट अबाउट डॉल्फिन्स, तो इसके बारे में हमने लिख दिया है their society is more complex and caring for other dolphins, and यहाँ पर ये जो है ये प्रोटेक्ट है, ठीक है, protect the weakest in community. इसके बाद हमने थर्ड नंबर का भी पॉइंट निकाला हुआ है, तो इसकी जो हेडिंग है व्हाट हैव, ये जो है ये एब्रीविएशन है साइंटिस्ट का, suggested dolphins have lungs and communication with each other and more intelligent than man, ठीक है। इसके बाद फोर्थ नंबर निकाला हुआ है threat to dolphins, man can kill them easily and they can't kill man and more dis more discovery है, यहाँ पर ये एब्रीविएशन किया हुआ है, more discovery less superiority of man, ठीक है। तो इस टाइप से आपको नोट्स बना देना है। तो आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर मैं आपको इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब देखते जाइए, मैं स्टार्टिंग से यहाँ पे, तो ये मैं थोड़ा सा आपको मौका दे रहा हूँ स्क्रीनशॉट लेने के लिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमने एब्रीविएशन का यूज़ किया है, तो ये एब्रीविएशन हमने यूज़ किया है, तो ये P, P R O T, तो मतलब ये हमने प्रोटेक्ट के लिए यूज़ किया है, तो यहाँ पर हमने इसको मेंशन कर दिया है। तो ये प्रोटेक्ट का हमने एब्रीविएशन किया था पी आर ओ टी, ठीक है। इसके बाद हमने एस सी टी एस मतलब कि साइंटिस्ट का एब्रीविएशन किया था, I N T L मतलब इंटेलिजेंट का एब्रीविएशन किया था, और डी आई एस मतलब डिस्कवरी का एब्रीविएशन किया था। तो ये एब्रीविएशन यूज़ हमने जो किए थे उसके बारे में हमने यहाँ पर मैंशन कर दिया है, ठीक है स्टूडेंट। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड था, तो हमने इसके आंसर देख लिए, ठीक है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मतलब हमारा सेक्शन बी। तो हम चलते हैं सेक्शन बी की तरफ। सो स्टूडेंट हम आ गए हैं सेक्शन बी पे। तो देखिए सेक्शन बी राइटिंग स्किल जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो इसके भी आंसर मैं आपको इसी वीडियो के अंदर प्रोवाइड कराऊंगा। तो देखिए इसमें आपका जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, इसमें आपको करना क्या है, इसमें आपको एक एडवर्टाइजमेंट डिजाइन करना है। तो देखिए एडवर्टाइजमेंट <clears throat> ना बताकर मैं आपको इसका और वाला क्वेश्चन का आंसर बता देता हूँ, design attractive poster on save trees and save earth. तो इसका आंसर मैं आपको अभी प्रोवाइड करा देता हूँ, लेकिन इससे पहले मैं आपको क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में बता देता हूँ। तो इन सभी के आंसर मैं आपको एक साथ बता दूंगा। तो पहला जो आपका क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है उसका और वाला आंसर मैं आपको बताने वाला हूँ, कोई एक आपको करना है। तो save trees and save earth मतलब कि आपको जो पोस्टर डिजाइन करना है, इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद आपका जो क्वेश्चन फोर है, क्वेश्चन फोर में आपको करना क्या है, आपको एक लेटर राइट करना है, फॉर्मल लेटर। किस चीज़ के लिए करना है आपको, लाउड स्पीकर के लिए, ठीक है। तो इसका भी आंसर मैं आपको भी प्रोवाइड कराने वाला हूँ। इसके बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन फाइव में से आपको एक आर्टिकल राइट करना है एनी वन टॉपिक पे, तो इसका कोरोना पेंडेमिक, इसका आंसर मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। इसके बाद नीचे चलते हैं, तो नीचे इसके बाद हम चलेंगे सेक्शन डी पे। तो अब जो आपकी क्वेश्चन सेक्शन बी है, क्वेश्चन नंबर थर्ड, क्वेश्चन फोर और क्वेश्चन फाइव के आंसर आप ये देख लीजिए। सो स्टूडेंट ये रहा हमारा आंसर सेक्शन बी का क्वेश्चन नंबर थर्ड का और वाला आंसर यहाँ पर हमने सेव ट्रीज के बारे में बताया हुआ है, तो देख लीजिए ये पूरा का पूरा पोस्टर है, तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। मैं यहाँ पर अच्छे से बता देता हूँ, आप नोट करना चाहें तो नोट करते जाइएगा, ठीक है। देखिए ये मैं आपके लिए सेट कर देता हूँ, ये रहा, ये रहा, ये मैं इसको सेट कर देता हूँ पूरा का पूरा। आप इसकी स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। ट्रीज are और best friend, they give us wood, food and fruit set, सारी ही बातें यहाँ पर हमने बता दी हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या फिर इसकी पीडीएफ भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर चलते हैं, इसके बाद ये थोड़ा सा और रह गया था तो ये भी देख लीजिएगा, ठीक है। पहले यहाँ तक था, अब ये हो गया, ठीक है, क्लियर है ना, ओके वेरी गुड। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर थ्री का और वाला क्वेश्चन, ठीक है, सेक्शन बी। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन फोर जो है आपका, ये आपसे एक लेटर के बारे में कहा था, फॉर्मल लेटर आपको राइट करना था, तो फॉर्मल लेटर का आंसर मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, लेकिन इसका आंसर लिखने से पहले ज़रा अच्छे से समझ लीजिए। यहाँ पर आपको एड्रेस चेंज करना है और डेट भी आपको चेंज करना है और नेम भी चेंज करना है, ठीक है। लेकिन आपको लेटर इस टाइप से ही लिखना है और किस चीज़ के बारे में था वो आपको बता देता हूँ। तो देखिए सबसे पहला काम तो आपको करना क्या है, ये जो फॉर्मेट है इसका, इस फॉर्मेट में आपको लेटर का जो एड्रेस है इस एड्रेस को चेंज कर देना है, ठीक है। तो अब एड्रेस में आपको करना क्या होगा, एड्रेस में आपको यहाँ पर प्रीत विहार छतरपुर दिया गया है, तो यहाँ पर आपका जो सेंडर एड्रेस है, तो सेंडर एड्रेस में आपको यहाँ पे ये जो है इसको हटा दीजिए, इसको हटा दीजिए और यहाँ पे डेट को हटा दीजिए। तो यहाँ पर आपको लिख देना है, ए, मैं आपको नाम लिख के डबल से बता देता हूँ। तो आपने प्रीत विहार था, तो यहाँ पर थोड़ा सा इसको हम सेट कर लेते हैं और बता देता हूँ किस टाइप से आपको एड्रेस लिखना होगा। तो ये जो लिखा ना थर्टी राजस्व कॉलोनी, तो इसको हटा देना, इसके प्लेस पर आप लिख देना प्रीत विहार। क्या लिख देना, प्रीत विहार। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ प्रीत विहार, अच्छे से लिख दीजिएगा जमा के आप, ठीक है। प्रीत विहार आप लिख दीजिएगा, ठीक है। एक बार और अच्छे से लिख देता हूँ, अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो ठीक है, देख लीजिए, ये P R double E T Preet, और इसके बाद यहाँ पर लिख दीजिएगा विहार, ठीक है। प्रीत विहार आपको लिख देना है, ये हटाकर थर्टी राजस्व कॉलोनी हटाकर आपको प्रीत विहार लिख देना है। उसके नीचे क्या था भाई, छतरपुर था, तो आप यहाँ पर लिख दीजिएगा Chhatarpur, C double H A T A R P U R, ठीक है। छतरपुर लिख दीजिएगा, प्रीत विहार लिख दिया, छतरपुर लिख दीजिएगा। और डेट आप जिस डेट में लिख रहे हैं, मतलब कि आप ट्वेंटी वन में लिख रहे हैं, तो आप यहाँ पर डेट लिख दीजिएगा, मतलब डेट आपकी क्या हो जाएगी, ट्वेंटी वन जनवरी जनवरी और 2022, ठीक है, ऐसे लिख दीजिएगा। डेट का जो फॉर्मेट होता है इसी फॉर्मेट में आपको लिखना है, ठीक है। डेट चेंज कर लीजिएगा, डेट आप लिख दीजिएगा, आज की डेट लिख दीजिएगा 21 जनवरी 2022, या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। देखिए आप ऐसे पहले लिख लीजिएगा जनवरी, पूरा लिख ले तो ज़्यादा बेहतर है, जनवरी, ठीक है। इसके बाद आप लिखिएगा 21, कॉमा लगाइएगा और 2022 लिख दीजिएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर करना क्या है, एड्रेस चेंज करना है बच्चों, ऐसे सेम टू सेम बिल्कुल छाप के मत आ जाना, एड्रेस चेंज कर देना और यहाँ पर सिर्फ आप कलेक्टर को ले लेना, ठीक है। ये सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस और एसडीएम को हटा देना, सिर्फ आप कलेक्टर को ले लेना, ठीक है। इतना करने के बाद आप नीचे आ जाइए, पहले तो इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके अंदर करने के बाद आप नीचे आ जाइए, नीचे आपको थोड़ा सा नाम चेंज करना है, तो ये जो नेम है इस नेम को आपका जो नेम है यहाँ पर आनंद कुमार मिश्रा लिख देना है। क्या था आपका नाम, आनंद कुमार, जो दिया है क्वेश्चन में जो दिया है ना, आनंद कुमार मिश्रा दिया है, तो यहाँ पर मिश्रा लिख दीजिएगा, ठीक है, आनंद कुमार मिश्रा। बस इतना करना है, याद रखिएगा, ठीक है। आपको नेम चेंज कर देना है, तो यहाँ पे नेम लिख दीजिएगा और एड्रेस चेंज कर दीजिएगा। तो ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। ये रहा, ये रहा, ठीक है। आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि आपका कोविड वाला था, क्वेश्चन आपका 4। तो क्वेश्चन 4 में तो ये कोविड वाला है, तो इसको 200 वर्ड्स में लिखना था, तो थोड़ा सा हमने बड़ा लिखा हुआ है, तो आप इसको राइट कर दीजिएगा। आर्टिकल था, तो यहाँ पे देखिए ये सीधा कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक, तो यहाँ से इसके आंसर देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट आप इसको शॉर्ट करना चाहें तो आप शॉर्ट कर सकते हैं, 200 वर्ड्स में पूछा था, आप इसको शॉर्ट करना चाहें तो आप शॉर्ट में लिख दीजिएगा, ठीक है। आप शॉर्ट कर दीजिएगा, यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा। क्लियर है, ये देख लीजिए, क्लियर है, ठीक है। अब इसके बाद चलते हैं आप सेक्शन डी पे और हम देखते हैं इसके क्वेश्चंस और क्वेश्चंस के आंसर्स। सो स्टूडेंट हम आ गए हैं सेक्शन डी पर, ठीक है। सेक्शन डी में यहाँ पर देखिए ये एक्सट्रैक्ट दिए गए, तो एक्सट्रैक्ट को ऑलरेडी मैंने आपको एक्सप्लेन करा दी है, एक सेपरेट वीडियो बना दी गई थी, उसमें मैंने आपको एक्सट्रैक्ट भी एक्सप्लेन करा दिए, तो आप उसको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा तो देख लीजिएगा, और जिसने देख लिया वो आगे बढ़ते हैं और हम डायरेक्टली आ जाते हैं क्वेश्चन पर। देखिए क्वेश्चन नंबर आपका 10 है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 10 है, तो इसमें आपको करना क्या है, आपको एनी 5 आंसर बताना है जो कि हमारी फ्लेमिंगो बुक से लिए गए हैं, तो इनके भी आंसर मैं आपको अभी प्रोवाइड कराने वाला हूँ। इसके बाद क्वेश्चन आपका 11 है। देखिए इसमें कौन कौन से क्वेश्चन दिए गए हैं, तो इनके आंसर आपको ईजिली बता देता हूँ मैं। What had been put up on the bulletin board and what makes the city of Firozabad famous, Firozabad किस लिए फेमस है और बुलेटिन बोर्ड पर क्या लगा हुआ था, तो ये सारे आंसर आपको अभी बताने वाला हूँ। इसके बाद क्वेश्चन आपका 11 नंबर का, इसमें आपको करना क्या है, इसको एनी 3 क्वेश्चन के आंसर आपको बताना है जो कि आपकी पोएट्री से लिए गए हैं, ठीक है। इसके भी आंसर अभी मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद आपका क्वेश्चन 12 है, ठीक है, और क्वेश्चन 13। तो जितने भी जो क्वेश्चन है सारे क्वेश्चंस के आंसर आप देख लीजिए। तो चलिए हम चलते हैं इसके सॉल्यूशन की तरफ और हम देखते हैं ये सारे क्वेश्चंस के आंसर।
सो स्टूडेंट ये रहे सारे क्वेश्चंस के आंसर। आप यहाँ पर देख लीजिए क्वेश्चन आपका जो टेन था जिसमें आपको एनी फाइव करना था, ठीक है। तो ये पहला वाला जो क्वेश्चन था उसका आंसर हमने यहाँ पर निकाल लिया है। An order had come from Berlin to teach only German in the schools of Alsace and Lorraine. Germans यहाँ पे हेड कर लेना, ठीक है, ये जर्मन हेड कर लीजिएगा, सॉरी यहाँ पे सही नहीं, had put up this notice on the bulletin board, ठीक है, यहाँ पे हेड कर लीजिएगा, क्लियर है। इसके बाद आप देख लीजिए सेकंड नंबर क्वेश्चन, थर्ड का क्वेश्चन, फोर्थ का क्वेश्चन और इसके बाद फिफ्थ का भी आंसर आपको मिल जाएगा। मतलब हमने सेवन वाला ले लिया, यानी फाइव आपको करना है, कोई से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट लेते जाइए, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट लेते जाइए, ठीक है, क्लियर है, ओके। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपका जो सेवन नंबर का है, यहाँ पर हमने लिया, सीरियल नंबर हमने वही डाला हुआ है, ठीक है, तो इसको भी आप नोट कर लीजिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर का इलेवन, ठीक है, इलेवन में आपको एनी थ्री करना था, इसके आंसर हमने यहाँ पर बता दिए हैं, तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है, डायरेक्टली आप स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा। इसके बाद हम आ जाते हैं क्वेश्चन ट्वेल्व, यानी टू करना थे, तो ये भी आपके सामने आंसर है, तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा। सारे क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ, तो स्टूडेंट्स इस वीडियो को लाइक करिए, अपने सारे दोस्तों को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि आप लोग की डिमांड पर ये डिमांडिंग वीडियो लाई गई है, इसलिए आप इस वीडियो को शेयर करने में कंजूसी बिल्कुल भी मत करिएगा, ठीक है। क्वेश्चन ट्वेल्व के आंसर मैंने आपको बता दिए, क्वेश्चन नंबर का थर्टीन और सारे क्वेश्चन के जो आंसर यहाँ पर बताया जा रहा है बिल्कुल सटीक और बिल्कुल सही आंसर है। आप विदाउट हेजिटेशन सारे क्वेश्चन के आंसर अपनी आंसर शीट में राइट कर सकते हैं, अच्छी राइटिंग में जमा कर आप लिख सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन के आंसर यहाँ पर हमने बता दिया, आप यहाँ पर देख लीजिए। गुड लीडर की क्वालिटीज़ पूछी गई तो यहाँ पर हमने गुड लीडर की क्वालिटीज़ बता दी है, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, ये आपका क्वेश्चन सेकंड है, आ, ये क्वेश्चन आपका जो थर्टीन है इसका फर्स्ट वाला आंसर है और सेकंड वाला आंसर है, ठीक है। यानी टू करना था यहाँ पे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टीन है, क्वेश्चन फोर्टीन उसमें <laughs> वन का आंसर देना था, तो ये पोएम का था, तो इसका आंसर हमने यहाँ पे लिख दिया, यहाँ से लेके यहाँ तक क्वेश्चन फोर्टीन का है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और क्वेश्चन आपका फिफ्टीन है, तो इसका आंसर यहाँ तक हो जाएगा, ठीक है। सारी फिफ्टीन के फिफ्टीन क्वेश्चंस के आंसर मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, आप अपने को नोट कर लेंगे। तो पूरा आपका पेपर हो चुका है कंप्लीट, हमने पेपर का सॉल्यूशन इस वीडियो के अंदर देख लिया है। जो रह गए थे वो मैंने पहले ही आपको बता दिए थे, अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है प्लेलिस्ट एक बार चेक कर लीजिए प्री बोर्ड के नाम से, आपको वहाँ सारे क्वेश्चंस के आंसर देखने को मिल जाएंगे। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक करिए, अपने सारे दोस्तों के साथ ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिए, और यदि चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, सो दैट जैसे भी न्यू वीडियो अपलोड की जाएगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको टाइम पर मिल जाएगा। तो देखते रहिए, सीखते रहिए। Thanks for watching.